हेलो फ्रेंड्स, Beenakiduniya में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान और खूबसूरत सा doormat design शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ नौ नंबर की सिलाई ली है और ये ऊन ली है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम फंदे डालेंगे। तो आप जिस तरह भी फंदे डालते हैं फ्रेंड्स उस तरह फंदे डाल सकते हैं। मैं ऐसे एक नोट लगा रही हूँ ऐसे, और ये नोट से एक फंदा हो गया। तो चौदह फंदे डालने हैं। एक फंदा ये हो गया, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, चौदह फंदे हो गए। अब उल्टी सिलाई में फ्रेंड्स हमें क्या करना है, चार फंदे उल्टे बनाने हैं। यहीं से डिजाइन शुरू हो जाएगा। एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे उल्टे बना लिए। उसके बाद यहाँ हमें एक जाली डालनी, तो ऐसे धागे को ऐसे सिलाई में ऊपर से ऐसे लेके आगे ले आएंगे धागा को और बाकी फंदे उल्टे बनाएंगे। एक, ये दो, तीन, चार, पाँच। इस तरह फंदे डालने से फ्रेंड्स फंदे थोड़े टाइट होते हैं। छः, सात और ये आठ। आठ फंदे बनाए, दो फंदे यहीं छोड़ देने और यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को पूरा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। इस साइड हमें कुछ नहीं करना है, पूरे सारे फंदे उल्टे बना देने हैं। एक साइड हमारा डिजाइन पड़ेगा और एक साइड हमें उल्टा उल्टा बुनते जाना है। जाली वाला फंदा है, इसे भी ऐसे उल्टा बना लेंगे।
फिर से इस साइड एक फंदा उठाएंगे, ऐसे बिना बुने उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करना है। चार फंदे हमें ये हर बार बनाने हैं, एक, ये दो, तीन और ये चार। चार फंदों के बाद फिर जाली डालनी। हर बार चार फंदे उल्टे बनाने के बाद फिर जाली डालनी है। तो ऐसे धागे को सिलाई में लपेटा और आगे लाके बाकी फंदे, ये जाली वाला फंदा भी उल्टा बना देना है, बाकी फंदे उल्टे बनाने, फिर से लास्ट में दो फंदे छोड़ देने हैं। इधर हमारा एक एक फंदा बढ़ रहा है और यहाँ हम दो दो फंदे छोड़ रहे हैं। तो यहाँ दो फंदे छोड़ दिए और यहीं से वापस पलट जाना है। बहुत ही आसान डिज़ाइन है फ्रेंड्स, बिगनर्स भी इसे आराम से बना सकते हैं। आप इसे पुरानी साड़ी या चुन्नी से भी बना सकते हैं और अगर आपकी ऊन पतली है तो ऊन को डबल करके बनाएं। मेरी ऊन मोटी है तो इसलिए मैं ये सिंगल से ही बना रही हूँ। तो सिलाई उल्टी बुन ली, फिर यहाँ एक फंदा उतारेंगे और धागे को अपनी तरफ करके तीन फंदे उल्टे, दो तीन, तो ये चार फंदे हो गए। फिर इस जाली से पहले हमें और इन चार फंदों के बाद जाली डालनी है ऐसे। तो जितने जोड़े में हम फंदे छोड़ेंगे फ्रेंड्स, उतने हमारे फंदे इधर जाली से बढ़ते जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर दो फंदे यहीं छोड़ दिए और यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। फिर एक फंदे को ऐसे बिना बुने उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ करके ये दो, तीन, चार, चार फंदे बनाए। फिर जाली लेनी है ऐसे, धागे को सिलाई में लपेट के धागे को आगे लाना है और एक, दो, तीन, चार और एक एक पाँच, ये बड़ा हुआ फंदा है पाँच, और दो फंदे फिर यहाँ छोड़ देंगे और यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को पूरा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेंगे। फिर इस साइड एक फंदा उतारा, धागे को अपनी तरफ किया, ये दो, तीन, चार, चार फंदे बनाए। फिर यहाँ एक जाली ली ऐसे और एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बनाए, फिर दो फंदे छोड़ दिए। तो यहाँ हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच बार फंदे छूट गए हैं। अब इस सिलाई को ऐसे ही उल्टा बना लेंगे।
तो झालर वाले फंदे हमें छोड़ने नहीं हैं और जो फंदे बढ़े हैं उन्हें भी नहीं छोड़ना है। तो जो हमारे दस फंदे थे वही हमें छोड़ने हैं। तो दो, चार, छः, आठ, दस फंदे छोड़ दिए हैं। अब जो हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे बढ़े हैं, दो दो करके हमने पांच बार फंदे छोड़े तो यहाँ एक एक करके दो, तीन, चार, पाँच फंदे बढ़ गए। अब इन पांच फंदों को हमें यहाँ क्या करना है, सारे फंदे पांच फंदे बंद कर देने हैं। तो इस फंदे को ऐसे सीधा उतारेंगे और धागे को अपनी तरफ करेंगे और फिर इस फंदे को वापस इस सिलाई में लेके दो फंदों का ऐसे एक कर देना है। तो ये एक फंदा हो गया। फिर इस फंदे को वापस लेंगे, एक फंदा यहाँ से लेंगे, ये दो, फिर इस फंदे को यहाँ लिया, ऐसे दो का एक किया, तीन, फिर यहाँ दो फंदों का एक किया, चार, फिर यहाँ दो का एक किया, पाँच। पाँच फंदे हमारे ये कम हो गए जो हमने बढ़ाए थे। अब हमारे पास ये दो, चार, छः, आठ, दस और चार फंदे हमारे ये झालर वाले हैं, बारह, चौदह, चौदह फंदे डाले थे तो चौदह फंदे हमारे पास ये फिर से हो गए हैं। और इस सिलाई को पूरा उल्टा बुन के फंदे घटाने के बाद सारे फंदे जो छोड़े हैं हमने उन्हें उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। ऐसे। तो इस सिलाई उल्टी बुन के कंप्लीट कर ली, इस साइड भी इस सिलाई को उल्टा बुन के कंप्लीट करना है। तो इस फंदे को फ्रेंड्स एक बार बुनेंगे और एक बार उतारना है, नहीं तो यहाँ होल बड़ा हो जाता है। दो, चौदह, तो इस तरह हमारी ये एक कली यहाँ कंप्लीट हो गई। ये हमारी झालर है, एक कली है और ये झालर बन रही है। अब यहाँ से फिर फ्रेंड्स हमें दूसरी कली शुरू करनी है। एक कली कंप्लीट हो गई है, जैसे यहाँ से शुरू किया था वैसे ही फिर से यहाँ शुरू, शुरू करना है। तो एक फंदा बिना बुने उतारना है और धागा अपनी तरफ करके तीन फंदे ये उल्टे बना लेने हैं। तो ये हमारे पास चार फंदे झालर के हो गए, जैसे ये वाले फंदे थे। अब यहाँ जाली डालनी है। जाली डाल के एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ फंदे बनाए, दो फंदे छोड़ दिए और यहीं से वापस पलट के फ्रेंड्स इस साइड सारे फंदे उल्टे बुन के कंप्लीट कर लेने हैं। तो फ्रेंड्स आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
तो उल्टी सिलाई बुन ली है, फिर से सीधी सिलाई में एक फंदा बढ़ाना है ऐसे, और तीन फंदे उल्टे बना देने हैं, दो और ये तीन, तो ये चार फंदे हो गए। यहाँ फिर जाली बढ़ानी है, एक जाली बनाई और ये एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे बुने, दो फंदे छोड़ दिए और यहीं से वापस पलट के इन फंदों को उल्टा बुन लेंगे। फिर से एक फंदा उतारा, धागे को अपनी तरफ किया, तीन फंदे उल्टे बना देने हैं। तो ये चार फंदे हो गए। फिर यहाँ जाली डालनी है, जाली डाल के एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे बनाए, दो फंदे फिर छोड़ दिए और यहीं से वापस पलट के इस सिलाई को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। मैं एक कलर, एक कलर से बना रही हूँ, तो एक doormat आप इसका उल्टा और सीधा दोनों साइड एक ही जैसे है, आप किसी तरह भी यूज कर सकते हैं। फिर यहाँ एक फंदा उतारा और धागे को अपनी तरफ करके एक दो तीन फंदे उल्टे बनाए। फिर यहाँ जाली ली, एक दो तीन चार पाँच, पाँच फंदे बनाए और यहीं से दो फंदे छोड़ के वापस पलट जाना है और इस सिलाई को पूरा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेंगे। फिर से एक फंदा उतारेंगे, धागे को अपनी तरफ किया, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। हर बार फ्रेंड्स ये ध्यान रखना कि चार फंदे हमें इधर बनाने हैं और ये जो जाली वाला फंदा है इससे पहले और इन चार फंदों के बाद जाली बनानी है। तो जाली बना के फिर एक फंदा, ये दो तीन चार, चार फंदे बनाए, दो फंदे यहीं छोड़ दिए और यहीं से वापस पलट के इन फंदों को उल्टा बुन के कंप्लीट कर लेना है। तो यहाँ हमने दो चार छः आठ दस, दस फंदे छोड़ लिए हैं, जो हमारे इधर दस फंदे थे जाली के इधर, और ये चार फंदे छोड़ के हमारे पास ये एक दो तीन चार पाँच फंदे बढ़ गए हैं। अब यहाँ हमें ये पांच फंदे फिर से बंद करने हैं। तो पहले फ्रेंड्स इस फंदे को ऐसे नहीं दो का एक करना है, इस फंदे को ऐसे उतारेंगे और धागे को अपनी तरफ करके फिर इस फंदे को वापस इस सिलाई में ले लेंगे। तो यहाँ हमारी ये, ये धारी जो बन रही है ये एक जैसी हो जाएगी और तब दो का एक करके पांच फंदे हमें कम करने हैं। एक, ये दो, फिर इस फंदे को यहाँ लिया, तीन, एक चार और ये पाँच, पाँच फंदे घटा दिए। अब हमारे पास एक दो तेरह चौदह, फिर से चौदह फंदे हो गए। तो, तो जिस तरह फ्रेंड्स मैंने ये दो कलियां आपको बनानी बताई हैं, वैसे ही बाकी कलियां बनानी हैं। मैं थोड़ा सा और बुन लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये सारी कलियां मैंने बना के कंप्लीट कर ली हैं। तो टोटल हमारी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह कलियों में ये doormat कंप्लीट हुआ है। अब हमें क्या करना है, इसको यहाँ से इस कली के साथ ऐसे जोड़ देना है। तो मैं सिलाई से ही जोड़ रही हूँ, उल्टी साइड से जोड़ना है। तो इसमें तो एक कलर है तो ये पता नहीं चल रहा है कि उल्टा किधर है सीधा किधर है, तो कहीं से भी इसे जोड़ सकते हैं। जहाँ से फ्रेंड्स हमने इसमें फंदे डाले थे इधर ऐसे, वहाँ से हम इसकी सिलाई करेंगे। तो सिलाई से मैं सिलाई कर रही हूँ, ऐसे दोनों को रखना है और इन, इनको यहाँ से और यहाँ तक, ये जो हमने यहाँ ये झालर है इस तक ऐसे सिल देना है। तो इस फंदे को यहाँ जो हमने पहला फंदा डाला है उसके साथ ऐसे बुन देंगे, दो फंदों को फिर हम एक कर देंगे। ऐसे ये एक फंदा हो गया। फिर इस फंदे को यहाँ से एक फंदा उठाया और ऐसे इन दो फंदों को ऐसे दो का एक कर देना है। फिर इस वाले फंदे को इसके ऊपर से ऐसे गिरा देना है। फिर से एक फंदा ये लिया, एक यहाँ से लिया और दोनों फंदों को एक साथ बुन देना है ऐसे। फिर जो ये वाला फंदा है फ्रेंड्स, इसको इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे ऐसे। फिर इस फंदे को लिया, एक फंदा हम यहाँ से लेंगे, यहाँ से एक फंदा लिया और इन दो फंदों का ऐसे एक कर देंगे, दो फंदों को एक साथ बुन के फिर इस फंदे को इस फंदे के ऊपर से ऐसे गिरा लेंगे। तो इस तरह फ्रेंड्स सारे फंदे बंद कर लेने हैं यहाँ तक। तो मैं सारे फंदे बंद कर लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैंने इसको जोड़ दिया है। अब हमारा ये, ये हिस्सा रह गया सिलने के लिए, तो इसको हम सुई से सिलेंगे। तो इस उल्टी साइड से ही करेंगे जिधर से हमने ये सिलाई की है, ऐसे ऐसे यहाँ से सुई डालेंगे।
यहाँ निकालेंगे, फिर यहाँ से ऐसे इनको ऐसे ऐसे, और इसको हम ऐसे टाइट कर देंगे। टाइट करके इसको ऐसे यहाँ जोड़ देंगे। इस धागे को ऐसे टाइट कर देना है ऐसे। फिर बाद में इसको ऐसे धागे को कट कर देंगे, दोनों धागे को, और इसको भी। ये doormat बनने के बाद ऐसे दिखता है। तो आप जितना बड़ा भी बनाना चाहते हैं फ्रेंड्स, इसमें टू के मल्टीपल से फंदे डालने हैं। और जो झालर के हमारे चार फंदे हैं उन, अगर आप बड़ा बना रहे हैं, ज़्यादा फंदों का बना रहे हैं, तो यहाँ चार की जगह छः या आठ फंदे रख सकते हैं झालर वाले। तो फ्रेंड्स, आप भी ये doormat डिज़ाइन बनाएं और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा ये doormat डिज़ाइन कैसे लगा। Thank you.